Hello everyone, welcome to Study IQ and this is Doctor Vipan Goyal. So आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे हमारा टॉपिक इंडियन नेशनल आर्मी, जिसे हम Azad Hind Fauj के नाम से जानते हैं। सुभाष चंद्र बोस, कैप्टन मोहन सिंह, रास बिहारी बोस, इनका बहुत बड़ा हाथ है हमारे देश को आज़ाद करवाने में भी और प्लस इंडिया के अंदर जो है ऐसी भावना लेके आने के लिए, क्लियर, आज़ादी की भावना लेके आने के लिए। तो इंडियन नेशनल आर्मी का, इंडियन नेशनल आर्मी का जो श्रेय है, पहले तो हम देखेंगे Indian National Army, Indian National Army. अब जो INA है, इसका जो आइडिया हमें लगता है, ये पहली बार आइडिया कहाँ से लगता है, आइडिया कहाँ से लगता है, इनका लगता है जी रास बिहारी बोस से। किनसे? रास बिहारी बोस से। क्लियर? सो रास बिहारी बोस से जो है इनका आइडिया लगता है। ये आइडिया, ये वो पर्सन है जिन्होंने, आपको याद होगा 1911 में जब हमारी राजधानी शिफ्ट होने के लिए बातें चल रही थी, तब इन्होंने जो है बम फेंका था लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के ऊपर। क्लियर? सो रास बिहारी बोस वही पर्सन है और ये जो है भाग के चले आए थे 1915 में, कहाँ पे? जापान में। क्लियर? और यहाँ पे ये किसके साथ मिले थे? ये पर्सन मिले थे कैप्टन मोहन सिंह। किससे? कैप्टन मोहन सिंह से। अब एक कैप्टन मोहन सिंह जो हैं ये कहाँ से हैं? ये एक जगह है मल्या, ठीक है, सो मल्या से हैं। क्लियर? तो इसका मतलब यहाँ पे जो है इंडियन ऑफिसर हैं, कहाँ पे? मल्या में। क्लियर? तो ये जो है इनके साथ मिलते हैं और इनको जो है सिटीजन बनवा देते हैं रास बिहारी बोस को जापान का। क्लियर? तो जैसे ये सारी चीजें होती हैं, दोनों मिलके क्या इस्टेब्लिश करते हैं, एंड इस्टेब्लिश्ड, यहाँ पे इस्टेब्लिश क्या होती है आपकी Azad Hind Fauj, Azad Hind Fauj. क्लियर? और ये Azad Hind Fauj कब बनती है? 1941 में, कहां पे आपका? मलया में। क्लियर? और यहां पे इस चीज को, इस फौज को ज्वाइन करने कौन आते हैं? सुभाष चंद्र बोस। क्लियर? सुभाष चंद्र बोस इंडिया में होते हैं, ये ये यहाँ पे आ जाते हैं, कहाँ, ये जो है इंडिया से बाहर निकल के 1941 में ये पहुंचते हैं कहाँ पे? बर्लिन। क्लियर? सो बर्लिन पहुंचते हैं जर्मनी, और उसके बाद बर्लिन जर्मनी के बाद 1943 में ये Azad Hind Fauj को ज्वाइन कर लेते हैं कहां पे? सिंगापुर में। क्लियर? और सिंगापुर में ज्वाइन करते हैं और यहाँ पे इनका जो नाम है यहाँ पे इंडियन नेशनल आर्मी हो जाता है। और सारी की सारी जो भागदौड़ है रास बिहारी बोस किसको पकड़ा देते हैं? रास बिहारी बोस पकड़ा देते हैं सारी भागदौड़ किसको? सुभाष चंद्र बोस को। क्लियर? और यहाँ पे ही, यहाँ पे ही जो है सुभाष चंद्र बोस जो हैं ये क्या करते हैं, रा, रास बिहारी बोस। क्लियर? ये जो है सुभाष चंद्र बोस को सारी भागदौड़ संभाल देते हैं। सुभाष चंद्र बोस यहाँ पे नारे क्या लगाते हैं? दिल्ली चलो। क्लियर? दिल्ली चलो यहाँ पे नारा लगता है। और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये भी वर्ड यहाँ पे यूज होता है। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। क्लियर? मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये वर्ड भी यहाँ पे स्लोगन्स यूज होते हैं।
क्लियर। और ये जो है ये सारे के सारे सोल्जर्स को इकट्ठा करते हैं। सुभाष चंद्र बोस क्या करते हैं, सारे जो है सोल्जर्स को इकट्ठा करते हैं। ये सोल्जर्स कौन से होते हैं, जो जापानीज लोगों ने पकड़े होते हैं। कहाँ पे, जब उन्होंने साउथ ईस्ट एशिया जो है एक्वायर किया था। कब, जो हमने डिस्कस किया था पहले वाले लेक्चर्स के अंदर। क्लियर। जब पूरा का पूरा साउथ ईस्ट एशिया एक्वायर कर लेते हैं कौन, आपके जो जापानीज हैं, तो यही सुभाष चंद्र बोस उन सोल्जर से मिलने जाते हैं और पूरा का पूरा जो है सारे के सारे सोल्जर्स को तैयार कर लेते हैं। जैसे ये तैयार करते हैं, जुलाई 1944 में, जुलाई 1944 में सिंगापुर में, सिंगापुर में ही रेडियो से, रेडियो से ये क्या अनाउंस करते हैं, ये कहते हैं महात्मा गांधी को, महात्मा गांधी को किस नाम से बुलाते हैं यहाँ पे, ये बोलते हैं फादर ऑफ द नेशन, राष्ट्रपिता के नाम से। Clear. So father of the nation जो है उपाधि किसने दी थी, वो दी थी सुभाष चंद्र बोस ने। क्लियर। तो फादर ऑफ नेशन किसने बोला, सुभाष चंद्र बोस ने। कैसे बोला, जब वो सिंगापुर में थे, क्या, कहाँ पे, जब रेडियो से बोला गया है ये। क्लियर। तो उन्होंने यहाँ पे बातें करी थी कि मैं देश के राष्ट्रपिता को बताना चाहता हूँ कि हम आज़ादी के लिए जो है अपनी फौज लेके आ रहे हैं हमारे इंडिया में। क्लियर। तो इससे जो है आपके जो सोल्जर्स हैं अब कहाँ पे आएंगे, ये सोल्जर्स कहाँ पे आएंगे, इंडिया के ऊपर अटैक करने के लिए आएंगे। क्लियर। अब इन्होंने जो है अपने हेडक्वार्टर बनाए, Azad Hind Fauj ने, इंडियन नेशनल आर्मी ने अपने हेडक्वार्टर्स बनाए। ये हेडक्वार्टर्स कहाँ पे थे, ये दो जगह पे हेडक्वार्टर्स चुने गए थे। कहाँ पे, दो हेडक्वार्टर्स थे इनके, दो हेडक्वार्टर्स बनाए इन्होंने। One is in the Rangoon and the second one in the Singapore. Clear. तो ये जो है हेडक्वार्टर इन्होंने बनाए यहाँ पे, दो हेडक्वार्टर। क्लियर। और उसके बाद जो है इन्होंने तीन ब्रिगेड्स भी बनाई, तीन ब्रिगेड्स भी बनाई। वो तीन ब्रिगेड्स कौन कौन सी थी, आजाद, नेहरू एंड गांधी। ये जो है इन्होंने तीन फोर्सेस भी बनाई, आजाद, नेहरू एंड गांधी। और एक जो है विमेन स्पेसिफिक, एक विमेन स्पेसिफिक जो है एक फौज बनी जिनको लक्ष्मी हैंडल कर रही थी और इसका नाम क्या था, झांसी। इनको हैंडल कौन कर रहा था, लक्ष्मी। क्लियर। तो लक्ष्मी हैंडल कर रही थी और इसका जो, अ, ब-, अ, दारोमदार है लक्ष्मी के पास और फौज का नाम झांसी था। क्लियर। और ये जो है यहाँ पे एक फोर्स थी जिन्होंने अपने आप को ही एक, अ, गुरिल्ला वॉरफेयर ने ही अपने आप को सुभाष ब्रिगेड का भी नाम दे दिया था। ठीक है, सुभाष ब्रिगेड भी वर्ड यूज किया गया था। तो इस तरीके से ये बातें करी गई यहाँ पे। क्लियर। इसी, इसके बाद जो है INA की फोर्सेस जो हैं वो कहाँ पे आ गई, इंडिया में घुसने के लिए तैयार हो गई। जब इंडिया में घुसी तो पहली बार कहाँ पे गए थे ये, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड को इन्होंने कैप्चर किया था। अंडमान एंड निकोबार आइलैंड को कैप्चर किया था। जब अंडमान निकोबार आइलैंड को कैप्चर करते हैं तो अंडमान का नाम ये रख देते हैं शहीद क्लियर। और निकोबार का नाम रख देते हैं स्वराज, ये नाम चेंज कर दिया जाता है, शहीद एंड स्वराज द्वीप रख दिया जाता है। क्लियर। बट उसके बाद जै-, जैसे ये आईएनए के सोल्जर्स जो हैं ब्रिटिश आर्मी के साथ लड़ते हैं, ब्रिटिश आर्मी के साथ लड़ते हैं, तो आईएनए के सोल्जर्स क्या कर देते हैं, सरेंडर्ड। कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि इनके पास इतनी पावर नहीं होती। क्लियर। और इसके बाद जो है आपके जो स-, सुभाष चंद्र बोस हैं, इनके बाद जो बोल देते हैं दिल्ली चलो के नारे दे देते हैं। क्लियर, दिल्ली चलो। क्लियर। तो ये सारी की सारी जो बातें हैं यहाँ पे ऐसे होती हैं। अब इनके कुछ सोल्जर्स पकड़े जाते हैं 1945 के ऊपर, जो हैं तीन सोल्जर्स, पी के सहगल, ये पता होना चाहिए, वेरी इंपॉर्टेंट, शाहनवाज खान, शाहनवाज खान और गुरबख्श सिंह ढिल्लों, गुरबख्श सिंह ढिल्लों। क्लियर। इन तीन सोल्जर्स के ऊपर जो है मुकदमा चलता है और इस ये मुकदमा चलता है जी कहाँ पे, रेड फोर्ट, इसीलिए इसको रेड फोर्ट ट्रायल्स के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर। और यहाँ पे जो है ये शाहनवाज खान कौन है, ये शाहनवाज खान वो है जो आईएनए के इंडो बर्मा फ्रंट के लीडर थे। इंडो बर्मा, क्योंकि इनके सोल्जर्स आए थे ना इंडिया में, इंडो बर्मा फ्रंट के जो है जो लीड कर रहे थे, इंडो बर्मा फ्रंट को जो है लीड कर रहे थे, बटालियन को लीड कर रहे थे, वो कौन थे, शाहनवाज खान। क्लियर। और इनको बचाने के लिए हमारे लोग भी जाते हैं। क्लियर। 1945 में टीम जाती है, लीडर्स की एक टीम जाती है इनको बचाने के लिए। क्लियर। जिसमें आपके बहुत सारे लीडर्स, लॉयर्स होते हैं, बहुत सारे, अ, लॉयर्स जाते हैं, वकील जाते हैं। कौन कौन से जो हेड होते हैं वो होते हैं बुल्ला बाई देसाई, बुल्ला बाई देसाई, ये होते हैं हेड लीडर, ये होते हैं इनमें से। क्लियर। जवाहरलाल नेहरू भी जाते हैं, जवाहरलाल नेहरू भी जाते हैं और आसफ अली भी जाते हैं। क्लियर। बहुत सारे प्रोमिनेंट पर्सन जो है इस तरीके से जाते हैं। क्लियर। जवाहरलाल नेहरू, के एन कटजू और प्लस जो है आपके के एन कटजू भी जाते हैं, आसफ अली भी जाते हैं, के एन कटजू भी जाते हैं, तेज बहादुर सप्रू भी जाते हैं, तेज बहादुर सप्रू भी जाते हैं। क्लियर। सो कितने जो है प्रोमिनेंट लोग जो हैं इनको बचाने के लिए जा रहे हैं। क्लियर। अब इन लॉयर्स की टीम जाएगी और जो है सारे की सारी बातें इनको छुड़वाने के लिए बातें करेंगे। और मुस्लिम लीग जो है, मुस्लिम लीग भी साथ देती है, मुस्लिम लीग भी जो है कंट्री वाइड जो प्रोटेस्ट को सपोर्ट करती है कि हाँ ये क्या हो रहा है इस तरीके से। क्लियर। तो अब क्या होता है कि आपके जो सुभाष चंद्र बोस हैं वो तो अभी वहां भी बैठे हैं। अब जो अब जो है इनकी डेथ का भी एक रीज़न बता देते हैं कि 18 अगस्त 1945 को इनकी जो है प्लेन क्रैश में डेथ हो गई थी। और ये कहाँ पे जा रहे थे? फ्रॉम, फ्रॉम द मतलब टोक्यो जा रहे थे, ये टोक्यो जा रहे थे। और टोक्यो जाते जाते कहाँ पे डेथ हुई थी? फार्मोसा आइलैंड के पास। फार्मोसा आइलैंड के पास जो है आपका जो जहाज है, प्लेन है, वो क्रैश हो गया था बोला जाता है। लेकिन इसका कोई सिग्निफिकेंट कोई भी इसका जो है हमें पता नहीं है कि या ऐसे हुआ भी था या नहीं हुआ था। क्लियर। और आपको कुछ फैक्ट्स आपको पता होना चाहिए INA के बारे में, लाइक फॉर एग्जांपल नवंबर 12 1945 इसको INA डे के नाम से मनाया जाता है। क्लियर। इनका जो फ्लैग था, INA का जो फ्लैग था, ट्राई कलर था और उसके, उसके ऊपर दहाड़ता हुआ शेर एंड रोरिंग लायन, क्लियर, दहाड़ता हुआ शेर का निशान था उसके ऊपर। और प्लस आपको इसमें एक चीज और पता होनी चाहिए कि जब सुभाष चंद्र बोस थे, ये आईएनसी में भी लड़ रहे थे, तो आईएनसी में इनका क्या योगदान था? आईएनसी में 1938 में हरिपुरा सेशन में ये पहली बार क्या बने थे? हरिपुरा सेशन में ये पहली बार फर्स्ट टाइम क्या बने? प्रेसिडेंट, फर्स्ट टाइम प्रेसिडेंट बने थे। क्लियर। और यहाँ पे इन्होंने नेशनल प्लानिंग कमेटी भी सेटअप करी थी, जाके आपके देश के लिए प्लानिंग के लिए बात चली है, नेशनल प्लानिंग कमेटी भी सेटअप करी थी। और उस कमेटी के, कमेटी के जो चेयरमैन थे, चेयरमैन किसको बनाया गया था? जवाहरलाल नेहरू को। उस कमेटी का चेयरमैन किसको बनाया गया था? जवाहरलाल नेहरू को बनाया गया था। Clear. National planning committee setup कर दी। अब उसके बाद 1939 में दोबारा से इलेक्शन होता है त्रिपुरी सेशन में, आईएनसी में चल रहा है अभी ये त्रिपुरी सेशन में। क्लियर। त्रिपुरी सेशन में सुभाष चंद्र बोस के साथ अगेंस्ट कौन लड़ता है? वो लड़ता है जी गांधी जी के नॉमिनी होते हैं, इट्स पट्टाभि सीतारमैया, सीतारमैया। क्लियर। तो ये पर्सन जो है वो किसके साथ लड़ते हैं? सुभाष चंद्र बोस के। ये कौन होते हैं? गांधी जी के नॉमिनी, यानी कि गांधी जी सपोर्ट किसको कर रहे हैं? पट्टाभि सीतारमैया को। और इस इलेक्शन में भी कौन जीत जाता है? सुभाष चंद्र बोस, यानी कि सेकंड टाइम जो है ये जीत जाते हैं। क्लियर, सेकंड टाइम वॉन। अब देखिए सुभाष चंद्र बोस जीत के, अब एक्चुअली जो है सुभाष चंद्र बोस और गांधी जी के बीच में डिफरेंसेस बढ़ने लग जाते हैं। तो सुभाष चंद्र बोस क्या कर देते हैं? आईएनसी से रिजाइन कर देते हैं, आईएनसी से रिजाइन कर देते हैं और अपनी एक 1939 में एक एक जो है फॉरवर्ड ब्लॉक कमेटी बना लेते हैं, फॉरवर्ड ब्लॉक कमेटी। क्लियर, उद्देश्य वही है आज़ादी, फॉरवर्ड ब्लॉक कमेटी। क्लियर। और जैसे ये रिजाइन कर देते हैं 1939 में, तो जब जाने के बाद इनका टेम्परेरी जो प्रेसिडेंट बैठते हैं, टेम्परेरी प्रेसिडेंट जो है आईएनसी के बैठते हैं, वो कौन बैठते हैं? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद।
डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। क्लियर? ये मैंने आपको वैसे आईएनसी के सेशंस में भी बताया था। क्लियर? तो ये जो है आईएनसी INA के साथ जो लिंक करते हैं, सुभाष चंद्र बोस की जो है जीवनी के बारे में हमने इतनी सी बातें करनी थी जो हमारे exam लेवल के लिए इंपॉर्टेंट है। वैसे तो खुद पर्सनैलिटी बहुत बड़ी है, बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, बट हमारे exam पॉइंट ऑफ व्यू सारी जो चीज़ें हैं वो इतनी सी ही पूछी जाती हैं आपको। क्लियर? तो ये था हमारा 1945 का। अब नेक्स्ट लेक्चर्स के अंदर हम देखेंगे कि हाँ किस तरीके से जो है आज़ादी के लिए बातें और भी तगड़ी हो रही हैं, और भी चीज़ें बढ़ रही हैं। बेवल प्लान आएगा, शिमला कॉन्फ्रेंस आएगी, फिर उसके बाद जो है हम इसको भी रिजेक्ट करेंगे, कैबिनेट मिशन प्लान आएगा, फिर हमारा देश आज़ाद हो जाएगा। क्लियर? सो ये था आज के लेक्चर में। और बाकी जो है इनसे इनके लिंक जो हैं आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। अगर आपको कोई भी डाउट होगा तो आप मुझे यहाँ पे पूछ सकते हैं। कोई भी डाउट आपका लेक्चर के अंदर आए please comment. Clear? So thank you so much, good luck, take care, all the best.